नमस्कार दोस्तों, Knowledge IQ TV में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो प्लीज चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और Knowledge IQ TV को सपोर्ट कीजिए। और जो लोग इंस्टाग्राम में हो, सिर्फ इंस्टाग्राम का सर्च बॉक्स में जाइए और टाइप कीजिए Knowledge IQ TV, उसके बाद मेरा इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर लीजिए। दोस्तों, आज बैंक पेंशनर का ग्रुप से एक बैंक रिटायरीज और बैंक पेंशनर ने बहुत अच्छा बात किया है दोस्तों। Mr.Mallkarjun Rai, जो रिटायर्ड पीएनबी चेयरमैन और सीएमडी है, मतलब आज 22 तारीख है, 6 7 8 9, 9 दिन बाद वो रिटायर्ड हो जाएगा। अभी मल्लिकार्जुन साहब के पास सिर्फ 9 दिन बाकी, बाकी है और 9 दिन के बाद 31 जनवरी रिटायर्ड हो जाएँगे। और Mr.Mallkarjun Rai ने विदाउट पेंशन अपडेशन का जो रिपोर्ट है और उसके साथ साथ प्री 2002 रिटायरीज का जो DA है दोस्तों, उसको बीच में छोड़, छोड़ के वो रिटायर्ड ले लेंगे। मतलब मल्लिकार्जुन राय का जो मुख्य काम था दोस्तों, वो किसी भी चैनल अभी तक डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो Mr.Mallkarjun Rai जी का जो मुख्य जो विषय था वो था पेंशन अपडेशन और उसके साथ साथ 2002 रिटायरीज का DA को अपडेट करना। तो उस टाइम में जब आईबीए सर्कुलर दे रहा था सारे वर्कमैन यूनियन को, तभी आईबीए ने ये नहीं बताया था Mr.Mallkarjun Rai 30 जनवरी 2022 में रिटायर्ड होने वाला है। लेकिन हमने, आप मेरा वीडियो का सेक्शन में जाइए और एक वीडियो था उसमें हमने बताए थे Mr.Mallkarjun Rai जी 31 जनवरी में रिटायर्ड हो रहा है। तो अगर एक व्यक्ति रिटायर्ड होने वाला है बहुत जल्दी से जल्दी, तो उस आदमी को आपने क्यों इतना बढ़िया जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो क्यों, क्यों दिए, दिए हो, हमने ये बताया था।
तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सारे चिट्ठा खोल के रख दिया है और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सारे पेंशनर और रिटायरीज को ये बता दिया है मालिकारजुन राय 30 जनवरी 2022 को रिटायर्ड हो जाएगा। तो जो डीएफएस है और डीएफएस का जो बॉसेस है, बॉसेस मीन्स इसमें आईएएस ऑफिसर होता है, उसके साथ साथ कैबिनेट सेक्रेटरी, बहुत कुछ होता है। तो डीएफएस और आईबीए का जो बॉसेस है, तो डीएफएस और आईबीए का बॉसेस क्यों ऐसे आदमी को काम को असाइन किया है जो आदमी का मन नहीं है उस काम को करने का। दोस्तों, अगर आप तीन से चार महीने में रिटायर्ड हो जाओगे तो तीन से चार महीने में आप ढंग से नहीं काम करोगे, क्योंकि उस टाइम में आपके ऊपर बहुत सारे प्रेशर रहते हैं, जैसे प्रोविडेंट फंड हो गया, ग्रेचुइटी हो गया, उसके साथ साथ घर का काम, बच्चों का शादी, मतलब बहुत सारे काम रहते हैं। तो वो तीन से चार महीने में कोई भी आदमी ठीक तरीके से काम नहीं करता है। और सरकारी जो बाबू लोग हैं, जो बड़े-बड़े पोस्ट में रहते हैं, वो बाबू लोग तो काम ही नहीं करेंगे, क्योंकि काम करना ही छोड़ देंगे तीन से चार महीने जब रिटायरमेंट का बाकी रहे, रहेगा। और होना भी चाहिए, क्योंकि हम 25 से 30 साल अच्छे तरीके से काम किए हैं और तीन महीने काम करके कौन सा फायदा हो, होगा हम हम लोगों को। ऐसा माइंडसेट आ जाता है सरकारी बाबू लोग लोगों को। तो तो डीएफएस जो आईबीए का बाबू लोग है, वो क्यों काम असाइन किए थे मिस्टर राय जी को? ऐसा क्वेश्चन उठ रहा है बैंक पेंशनर और बैंक रिटायरीज का मन में। तो मिस्टर राय को पनिश करना चाहिए, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट सा काम है पेंशन अपडेशन के साथ साथ जो प्री 2002 रिटायरीज का DA, वो काम नहीं करके वो रिटायर्ड हो जाएँगे। उसके बाद आप देखिए ना, सिंपल भाषा में आप देखिए ना, अगर उसके पोजीशन में नया जो आदमी आएँगे तो कोर्ट ने क्या बोला था, तीन महीने। तो एक महीने मीन्स एक महीने में कितना दिन होता है, थर्टी डेज, नहीं तो थर्टी वन डेज। और फेब्रवरी कितना मंथ मंथ का है, ट्वेंटी एट का।
तो 28 दिन वो केस समझ समझ जो मतलब आईबीए और डीएफएस जो नया जो रिक्रूट करेगा ना, जो नया चीज मतलब नया एम्प्लॉयज को रिक्रूट करेगा, नहीं तो नया बाबू को रिक्रूट करेगा, वो काम समझने में ही एक महीना लग जाएगा। मतलब पेंशन अपडेशन का इश्यूज क्या है, 2002 रिटायरीज DA का कैलकुलेशन, बहुत सारे इधर उधर का कागज, वो स्टडी करने में ही एक महीना लग जाएगा और हाथ में रहेगा अभी दो मंथ। तो दो मंथ में क्या होगा, आईबीए और डीएफएस लोग क्या करेगा इस टाइम में, मुझे नहीं मालूम। ये तो अभी डीएफएस और आईबीए ही बता सकता है। अभी जब मिस्टर राय जी रिटायर्ड हो जाएगा तो मिस्टर राय जी का पोजीशन में कौन सा कौन सा एम्प्लॉय को काम असाइन करने वाले हैं डीएफएस और आईबीए। और इसके लिए जो सीएमडी है मिस्टर राय जी को थोड़ा तो पनिश करना चाहिए ना, क्योंकि 26 से 30 साल का जो केस है वो आपने सॉल्व नहीं किए। तो दोस्तों मुझे लगता है मिस्टर राय जी भी एक दिन रिटायर्ड हो जाएँगे, मतलब 30 जनवरी में रिटायर्ड हो जाएँगे। उसके बाद उसका भी तो पेंशन आएगा, प्रोविडेंट फंड आएगा, ग्रेचुइटी आएगा। तो मिस्टर राय जी उस टाइम में क्या करेंगे? उस टाइम में क्या मिस्टर राय जी आईबीए के खिलाफ कुछ कर सकता है? तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड केस हो गया है इस टाइम में दोस्तों, जब सुप्रीम कोर्ट ने सारे चिट्ठा खोल दिया है सामने, तो अभी जो पेंशन अपडेशन का जो केस है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। उसके साथ साथ 2002 रिटायरीज का DA भी एक मुख्य चीज है, फाइव डेज बैंकिंग तो है, और उसके साथ साथ 1986, 1986 एक्स ग्रेशिया, जिसके बाद कोई भी लोग नहीं कर रहे हैं। तो सारे बैंक पेंशनर, बैंक रिटायरीज अभी डीएफएस और आईबीए को मेन मेन कल्पित मान रहा है। उसके साथ साथ मिस्टर राय जी को भी मेन कालमिट कालपिट का चेयर में बिठा दिया है। इसके बारे में आपका क्या राय है प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। और ये था दोस्तों आज का टॉपिक। टॉपिक इधर ही खत्म करते हैं। चैनल टॉपिक अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए। Thank you.